Good morning students, welcome on the digital board. Last class में बेटा हमने पढ़ा था कि अगर हमारे पास एन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स हैं और उन्हें हमें लीनियरली एन प्लेस पर अरेंज करना है तो इस काम को हम कितने तरीके से कर सकते थे? एन फैक्टोरियल वेज से। तो इसी तरह से अगर सपोज कीजिए हमारे पास फोर डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट हैं ए बी सी डी और इनको फोर प्लेसेस पे अरेंज करना है तो हम कितने तरीके से कर सकते हैं? फोर फैक्टोरियल वेज से। इस फोर फैक्टोरियल की जब वैल्यू हम निकालेंगे तो वो कितना आएगा? Twenty four. Four into three into two into one, that is twenty four. तो आज हमारा हेडर क्या पढ़ने हम जा रहे हैं, ध्यान से देखिए, use of symmetry in P and C. Use of symmetry in P and C. Symmetry से आपका क्या मतलब है? जो आप अरेंजमेंट करते हैं वो अरेंजमेंट में दो टाइप की सिमेट्री छुपी होती है, आज हमें वो पढ़ना है। पहली सिमेट्री हम डिस्कस करने जा रहे हैं, first symmetry, weightage of every element is same. Weightage of every element is same, मतलब कोई ये नहीं, ये नहीं कह सकता कि मैं ए हूं तो मैं फर्स्ट प्लेस पर ज्यादा आऊंगा। देखिए एग्जांपल के लिए मैं आपको निकाल के दिखाता हूं कि वेटेज ऑफ एवरी एलिमेंट क्यों सेम है। जैसे हमें ये पता करना है कि ए फर्स्ट प्लेस पर कितनी बार आ रहा है, तो ये चार लीनियर प्लेसेस हैं, इसमें ए को मैंने फर्स्ट प्लेस पर रख दिया, ए को फर्स्ट प्लेस पे रख दिया, और अब बी, सी और डी जो बचे हुए हैं उनको इन थ्री प्लेसेस पे मैं अरेंज कर रहा हूं। ठीक, तो अगर इन तीन प्लेसेस पे मैं उनको अरेंज कर रहा हूं तो थ्री प्लेसेस है लीनियर प्लेसेस और थ्री डिस्टिंक्ट एलिमेंट है, कितने तरीके से अरेंज होगा? थ्री फैक्टोरियल वेज से। फाइन, तो ए फर्स्ट प्लेस पर कितनी बार आया? Three factorial times. Three factorial की वैल्यू कितनी होती है? सिक्स। तो ए फर्स्ट प्लेस पर कितनी बार आया? सिक्स। सिमिलरली अगर मैं फर्स्ट प्लेस पर बी रख देता हूं तो ये थ्री प्लेसेस बचेंगी, इन थ्री प्लेसेस पे कौन अरेंज होगा? ए, सी एंड डी। ये तीन एलिमेंट थ्री लीनियर प्लेसेस पे अगर अरेंज होंगे तो कितने तरीके से होंगे? थ्री फैक्टोरियल वे से। थ्री फैक्टोरियल की वैल्यू कितनी होती है? सिक्स। तो अगेन मैं ये भी कहूंगा कि बी भी फर्स्ट प्लेस पर कितनी बार आया? Six times. सिमिलरली सी भी सिक्स टाइम्स आएगा, डी भी सिक्स टाइम्स आएगा। इसका मतलब क्या हुआ? ऐसा नहीं है ना कि फर्स्ट प्लेस पर ए ज्यादा आ रहा है, बी कम आ रहा है या सी ज्यादा आ रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। फर्स्ट प्लेस पर जितनी बार ए आ रहा है उतनी ही बार बी आ रहा है, उतनी ही बार सी आ रहा है, उतनी ही बार डी भी आ रहा है। इसका मतलब मैं यहां से एक स्टेटमेंट रिलीज कर सकता हूं कि weightage of every element is same. पर अब आपके दिमाग में ये बात आ सकती है कि ये तो सर फर्स्ट प्लेस के लिए वेटेज सेम हुआ, सर सेकंड प्लेस के लिए भी ऐसा होगा क्या? तो बिल्कुल जिस तरह से ये हमने फर्स्ट प्लेस पर ए रखा है, इसी तरीके से सपोज की सेकंड प्लेस की बात कर लेते हैं। मान लीजिए ये हमने, ये हमारा फर्स्ट ब्लॉक, ये सेकंड फोर प्लेसेस हमारी होंगे, ये वन टू थ्री फोर, ठीक, लीनियर प्लेसेस हैं। अब ए को हमने फर्स्ट प्लेस की बात की थी, उसी तरह से अब हम ये बात करने जा रहे हैं कि ए अगर हम सेकंड प्लेस पर रख देते हैं तो कितनी, कितने अरेंजमेंट बनेंगे, पहले हम वो निकाल लेते हैं। तो ए को सेकंड प्लेस पर रख दिया, थ्री प्लेसेस बची हुई हैं, first second, first third and fourth, और इसमें क्या अरेंज होंगे? B C D. Three elements three place पे अरेंज कितने तरीके से होंगे? थ्री फैक्टोरियल वेज से। तो अगेन आंसर कितना आया?
सिक्स आया। तो इसी तरह से जब मैं बी को अगर सेकंड प्लेस पे रख दूँगा तब भी थ्री प्लेसेस खाली रहेंगी, थ्री एलिमेंट्स को अरेंज करना होगा। तो बी भी सेकंड प्लेस पर कितनी बार आएगा? थ्री फैक्टोरियल टाइम्स आएगा, यानी सिक्स टाइम्स आएगा। सिमिलरली सी भी सिक्स टाइम्स आएगा, सिमिलरली डी भी सिक्स टाइम्स आएगा। तो वेटेज देखिए अभी सेकंड प्लेस पे भी हम क्या देख रहे हैं, तीन सारे एलिमेंट्स का सेम है। तो यहाँ से हम क्या कंक्लूड कर रहे हैं, weightage of every element is same. ये जो हमारा कंक्लूजन है ना, इससे फिर हम आगे के क्वेश्चंस हमारे इस पार्ट की एप्लीकेशंस पे जाएँगे। तो अभी ये क्लियर हो गया कि सारे एलिमेंट्स का वेटेज क्या होता है, सेम होता है। फाइन। देखिए बेटा, हमने अभी थोड़ी देर पहले क्या सीखा कि weightage of every element is same. अब हम क्या सीखने जा रहे हैं, ध्यान से देखिएगा, weightage of every place is also same. यानी फर्स्ट प्लेस पर हमने ए निकाला था, कितनी बार आया था, तो वो हमने कैसे निकाला था, ए को फर्स्ट प्लेस पे रख दिया, बाकी थ्री एलिमेंट्स थ्री प्लेस पे अरेंज हो जाएँगे थ्री फैक्टोरियल वेज से। तो ए कितनी बार आया फर्स्ट प्लेस पर, सिक्स टाइम। इसी तरह से ए सेकंड प्लेस पर कितनी बार आएगा, तो इस बार हमने ए को सेकंड प्लेस पे रख दिया, बाकी जो first third and fourth places हैं वो एम्प्टी हैं और उनमें कौन से एलिमेंट्स आएँगे, बी सी डी। तीन एलिमेंट तीन प्लेसेस कितने तरीके से हो जाएगा अरेंजमेंट, थ्री फैक्टोरियल वेज से। तो अगेन यहाँ पे भी ए कितनी बार आया, सिक्स टाइम्स। यहाँ पे थर्ड प्लेस पे भी सिमिलरली कितनी बार आएगा, six times. Similarly fourth place पर भी ए कितनी बार आएगा, सिक्स टाइम्स। तो यहाँ पे ये जो सिमेट्री का यूज है, जो हमने ये सिमेट्री का यूज किया है, अब इन दो सिमेट्रीज को यूज करते हुए हम इसके एप्लीकेशन पार्ट में जाएँगे। ध्यान से समझिएगा एप्लीकेशन पार्ट। अभी कंक्लूड कर रहा हूं मैं चीजों को। Weightage of every element is same and weightage of every place is same. समझ में आया? कोई डोमिनेट, कोई एलिमेंट किसी दूसरे एलिमेंट के ऊपर डोमिनेट नहीं कर सकता और कोई प्लेस ये नहीं बोल सकती कि मेरा वेटेज ज्यादा है तेरा वेटेज कम है। अब इसका एक हम एप्लीकेशन लेते हैं। सपोज कीजिए फोर डिजिट्स हैं, वन टू थ्री फोर, ठीक। इन सारे डिजिट्स को यूज करते हुए, इन सारे डिजिट्स को यूज करते हुए हम क्या कर रहे हैं, जितने भी नंबर्स बन रहे हैं वो सारे नंबर्स बना रहे हैं। इन सारे डिजिट्स को चारों को एक साथ लेते हुए जितने भी नंबर बन रहे हैं वो सारे बना रहे हैं और फिर वो सारे नंबर्स का हम क्या करेंगे, सम करेंगे। तो पहले बताइए कितनी बनेंगी टोटल डिजिट्स। तो टोटल फोर डिजिट्स हैं, फोर प्लेसेस पे अरेंज करके हम फोर डिजिट नंबर्स बना रहे हैं, तो कितने बनेंगे, फोर फैक्टोरियल। फोर फैक्टोरियल कितना होता है, ट्वेंटी फोर। तो वही ट्वेंटी फोर जो नंबर्स बन रहे हैं ना, उनमें से मैं एक दो आपके सामने एग्जांपल रख रहा हूं। देखिए, एक नंबर मान लीजिए बन गया वन टू थ्री फोर, एक नंबर मान लीजिए बन गया टू वन थ्री फोर, एक बन गया मान लीजिए टू थ्री वन फोर, ऐसे और भी नंबर्स बन गए। ठीक, अब हमें करना क्या है, हमें इन सबका सम करना है। अब हम इनका सम कैसे करेंगे, तो बेटा सम कैसे किया जाता है, जो डिजिट्स आ रही है उनको ऐड करते जाओ, वो जो बनेगा वो लास्ट डिजिट यहाँ रख देंगे, बाकी हम कैरी भेज देंगे। ऐसे ही तो करते हैं सम। उसी तरीके से हम सम करने जा रहे हैं। तो हम पहले ये पता करने जा रहे हैं कि लास्ट प्लेस पर वन कितनी बार आ रहा है। तो लास्ट प्लेस पर वन कितनी बार आ रहा है ये निकालने के लिए मैंने लास्ट प्लेस पे वन को रख दिया।
ठीक, तो लास्ट प्लेस पर वन रख दिया तो आगे की तीन प्लेसेस पे तीन एलिमेंट है हमारे पास, वो थ्री फैक्टोरियल तरीके से अरेंज हो जाएंगे। तो यानी वन लास्ट प्लेस पर कितनी बार आया? सिक्स टाइम्स। कितनी बार आया? सिक्स टाइम्स। अब मैंने आपको बताया था weightage of every element is same, तो लास्ट प्लेस पर अगर वन सिक्स बार आ रहा है तो टू भी सिक्स बार आएगा, थ्री भी सिक्स बार आएगा और फोर भी सिक्स बार आएगा। तो अब हम इन नंबर्स को जब ऐड करेंगे तो वो क्या होगा, वन सिक्स टाइम्स आ रहा है तो six into one plus six times से टू आ रहा है लास्ट प्लेस पे तो six into two two plus three भी सिक्स टाइम्स आ रहा होगा लास्ट प्लेस पर तो six into three plus six into four. तो लास्ट प्लेस पे हम डिजिट्स को सम कर रहे हैं और वो ये बन रहा है क्योंकि वन सिक्स टाइम्स आया, टू भी सिक्स टाइम्स आया, थ्री भी सिक्स टाइम्स आया और फोर भी सिक्स टाइम्स आया। तो this is nothing but equal to six into one plus two plus three plus four. Six common निकाल लिया सब में से, ये हो गया ten, ten into six is sixty. तो जो लास्ट प्लेस पर डिजिट्स आ रही हैं उन सभी डिजिट्स को हमने सम कर लिया और वो सम कितना बन गया, सिक्सटी। सिक्सटी का जीरो इधर आ गया, सिक्स कैरी आ गया। ठीक, अब जैसा कि मैंने आपको बताया था weightage of every place is also same, यानी यहां पे जितनी बार वन कितनी बार आया था लास्ट प्लेस पर सिक्स टाइम्स, तो थर्ड प्लेस पे भी वन सिक्स टाइम्स आएगा, टू भी सिक्स टाइम्स आएगा, थ्री भी सिक्स टाइम्स आएगा एंड फोर भी सिक्स टाइम्स आएगा। तो जब हम इन डिजिट्स को थर्ड प्लेस के लिए ऐड करेंगे तब भी इतना ही सम बनेगा, क्योंकि वेटेज क्या है फोर्थ प्लेस का और थर्ड प्लेस का सेम। तो यहां पे सम ऑफ डिजिट्स भी सिक्सटी बनेगा प्लस एक उसको सिक्स कैरी मिल जाएगा। तो यहां पे आएगा सिक्सटी सिक्स, सिक्स को मैंने ऊपर भेज दिया, फिर अगेन यहाँ सेकंड प्लेस का भी वेटेज सेम है तो यहां भी कितना आएगा सिक्सटी प्लस सिक्स सिक्सटी सिक्स और सिक्स कैरी चला गया वापस और फिर वापस ऐड किया सिक्सटी प्लस सिक्स सिक्सटी सिक्स। तो हमारा सभी नंबर्स का सम कितना हो गया six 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 zero. Thank you.